चथा जब नवरात्र हो कुसमांडा को ध्याते जिसने रचा ब्रम्हांड ये पूजन है करवाते आदी सक्ति कहते हैं जिसे अश्ट भुजी है रूप इस सक्ति के तेज से कहीं छाव कहीं धो या देबी सर्वभू तेशू कुशमांडारू पेड़ संस्तिता नमस्तस्तै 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 नमोनमा जय मातादी ओम नमः शिवाय प्रियभत गड़ू आज अस्विन माह सुकल पक्ष की चतुर्थी दिथी है आज का दिन सौर मंडल की अधिश्ठात्री माता कुशमांडा को समर्पित है आज के दिन स्वक्ष मन से माता कुशमांडा की कथा का स्रमण करने से रोग सोक नश् यस बल सुक सम्रिधी की प्राप्ती होती है मन कर्म वचन में पवित्रता आती है ये देवी थोड़े सेवा और भक्ती से ही भक्तों पर प्रशन हो जाती है अपनी मंद हलकी हसी के साथ अन्ड यानी ब्रम्हांड को उत्पन करने के कारण इस देवी को कुश मांडा नाम से अभित किया गया है इन्हें अष्ट भुजा भी कहते हैं ये सुर्य लोग में निवास करती हैं तथा इन्हें के प्रकास से सुर्य प्रकास मान रहते हैं सुर्य लोग में रहने की छमता केवल इन्ही में है इसी लिए इनके सरीर की कांती और प्रभा सुर से कई गुना ब्रह्मान के सभी वस्तुओं और प्राणियूं में इन्हीं का तेज ब्याप्त है। इन्हें कुम्ढे की बली दी जाती है। ये देवी सदा प्रशन्न मुखवाली और तुरंत प्रशन्न हो भक्तों की सभी प्रकार के मनो कामनाओं को पूरी करती है। प्रिय भक्तगडों नौरातरी के चोथे दिन इनकी पूजा करने से भक्तों का मन अनाहत चक्र में होता है। इसके जागरित होने से किसी भी चीज की प्रती उत्पन, डर और भैक खत्म हो जाता है। और उस व्यक्ति को असीम सांती तथा ज्यान की प्राप्ती होती है। तो प्रिय भक्तगडों आज में सुना रही हूं नौरातरी के चोथे दिन सुनी जानी वाली माता कुस मानडा की बड़ी ही दुरलभ पौराडिक ब्रत कथा। जिसे आप सभी भक्तगड बड़ी स्रधा तथा प्रसन चितमन से पूरा अवसे सुनियेगा। इस कथा को आध अधूरा छोड़ कर मातारानी का अपमान ना करें। पूरा सुने। जय माता दी। इस प्रकार भिक्षा को वह भगवान का प्रसाद समझ कर श्रीकार करता था। इतना दुखी होने पर भी वह दूसरों की सहायता के लिए सदैव ततपर रहता था। यतपी उसके मन में अपार चिंता रहती थी। उसकी इंद्रियों पर उसका पूर्ण नियंतर था। वह हिर्दय में कभी क्रोध एहंकार और इश्या जैसे तुछ विकार उत्पन नहीं होते थे। ऐसे ही एक बार की बात है। उसके घर के पास एक सत्तिवरत नामक एक टेजस्वी रिसी आकर ठहरें। वे एक प्रस्षिध तपश्वी थे। उनके समान आस पास दूसरा कोई नह अब उस ब्रामण सुसिल के हिर्दय में भी उनसे मिलने की इच्छा जागरित हुई और वह उनकी सेवा में उपस्थित हुआ। सत्तिवरत को प्रणाम करके बोला रिशीवर आपकी बुध्धी अत्यंत विलक्षड है। आप अनेक सास्त्रों विद्याओं और मंत्रों के ग्याता हैं। मैं एक निर्धन, दरिद्र और असहाय ब्रामण हूँ। कृपा मुझे बताईए कि मेरी गरीबी किस प्रकार समाप्त हो सकती है। उसने आगे कहा मुनिवर आप से यह पूछने का केवल इतना ही अभी प्राय है कि मुझे में परिवार का भरन पोसन करने की स सकती आ जाए। धन के कमी के कारण मैं उन्हें परियाप्त सुभधाएं और अन्य सुख नहीं दे पा रहा हूँ। अतहे महात्मन, हे दयानिधे, तप दान, ब्रत, मंत्र, अथवा जप, आप कोई ऐसा उपाय बताने का कष्ट करें। जिससे कि मैं अपने परिवार का यथ चित भरड़ पोसन कर सकूं। मुझे केवल इतने ही धन की अभिलासा है जिसमें हम लोग भर पेट भोजन कर सकें और आराम से जीवन ब्यतीत कर सकें। तब सत्य वरत रिसी ने सुसील को भगवती कुसमांडा की महिमा बताते हुए नवरात्री वरत करने का परामश देवी के प्रतेक रूपों की पूजा की जाती है। यदि तुम नवरात्री के चोथे दिन देवी कुसमांडा की पूजा करो, तो तुम्हें सभी सुखों की प्राप्ती होगी, तुम्हारी चिंताएं दूर हो जाएंगी। हे ब्रामः, मैं तुम्हें नवरात्री के दूर होते हैं, तथा इनकी पूजा करने से विक्ति को उनके मन मुताबिक वर्दान मिलता है। इसमें न कोई राग न कोई ध्वनी केवन सन्नाटा पसरा हुआ था। प्रश्मी के शरीर से एक नर और नारी का जन्म हुआ। नर के चार हाथ और चार सिर थें। उनका नाम ब्रह्मा रखा और नारी का नाम लक्ष्मी रखा गया। प्रश्मी के रचना विश्नु को पत्नी के रूप में सरस्वती प्रदान कर दी। ब्रह्मा को सृष्ती की रचना, विश्नु को पालन और सिव को शंहार करने का जिम्मा सौपा। इस तरह संपून ब्रम्हान की रचना मा कुष्मांडा ने की, ब्रम्हान की रचना करने की सक्ति रखने वाली माता को कुष्मांडा नाम से जाना जाता है. इस देवी की आठ भुजाएं हैं, इसलिए अश्ट भुजा कहलाईं, इनके साथ हाथों में क्रमसा, कमंडल, धनुस बाड, कमल पुष्प, अमरित पुन कलस, चक्र तथा गदा है, आठवे हाथ में सभी सिध्यों और निधियों को देने वाली जप माला है, इन देवी का वा सुर्य लोक के भीतर लोक में है, सुर्य लोक में रहने की सक्ती छमता किवल इन ही में है, इसलिए इनके सरीर की कांती और प्रभा सुर्य के भाती ही दिपती मान है, इनके ही तेज से दसो दिसाएं अलोकिक हैं, ब्रम्हान की सभी वस्त्वें और प्राणियों में इन ही का तेज भ्याप्त है। चंचल और पवित्रमन से नवरात्री के चोथे दिन इन देवी की पूजा आराधना करने चाहिए। इससे भक्तों के रोग और शोकों का नास होता है। तथा उसे आयू, बल, आरोग प्राप्त होता है। ये देवी थोड़े से ही सेवा से भक्तों से प कम समय में ही कृपा का सुच्म भाव अनुभव होने लगता है। ये देवी आधियों व्याधियों से मुक्त करती हैं और उसे सुख समर्द्धी और उन्नती प्रदान करती है। अतह इस देवी की उपाशना में भक्तों को सदैव ततपर रहना चाहिए। नवरात्री के चो उच्य ब्राम्हांडिय सत्के प्रती ग्रहण सिल हो जाती है। इनके मंत्र का जाप करने से उनके भक्तों को इच्छा संतुष्टी मोह भंग और निरासा के अंतहिन चक्र से मुक्ती मिलती है। अतह ये ब्रामहड इनकी पूजा करने से भक्तों को कोई रोग नहीं सता था इनकी गृपा इतनी बड़ी है कि भक्तों को हर तरह की सुख प्राप्त होते हैं अतह तुम भी नवरात्री का वरत करो और चौथे दिन माता कूस मांडा की पूज अर्चना करके अपने जीवन को सुखी बना सकते हो सत्वरत रिसी के मुख से इतना सुनने के बाद सुसील ने सत्वरत को अपना गुरू बनाकर उनसे माया वीज नामक माता कूस मांडा के मंदर की दिख्छाली तत पश्चात नवरात्री वरत रखकर उस मंदर का नियमित जाप आरंभ कर दिया उसने देवी दुर्गा की स्रध्धा और भक्ती पुर्वक आराधना की और इस प्रकार उसके निश्चल और प्रेम भाव से की गई आराधना से देवी मा प्रशन हो गए। सुसिल की भक्ती से प्रशन होकर देवी माने उसे नव रात्री की अंतिम दिन साग्छात उसके समक्ष प्रकट हो गए। और सुसिल को उसका अभिष्ट वर प्रदान करते हुए उसे संसार का समस्त बैभाव एश्वर और मोक्ष प्रदान किया। इस प्रकार भगवती दुरगा माता कुस मांडा ने प्रशन होकर अपने भक्त सुसिल के सभी कष्टों को दूर कर दिया। और उसे अतूल धन संपदा, मान सम्मान और सम्रिधी प्रदान की। तो बोलिए अंबे मात की जय, जय माता दी, प्रिय भक्त गड़ों। आईए अब सुनते हैं, सुख सम्रिधी और बैभाव देने वाली माता कुस मांडा की दुसरी कथा, इस कथा को सुने बिना यह ब्रत कथा अधूरी मानी जाती है, इसे सुनकर कथा को पून करिए और माता का आसिरवाद प्राप्त करें। बहुत ही पुराने समय की बात है, एक गरीब बूढ़ी मा, मा दुरगा के मंदर के आगे भिक्छा के लिए सुबह से बैठी रहती थी, लेकिन एक दिन उन्हें उस मंदर के बाहर कुछ नहीं मिला, और उस दिन उन्हें पानी पीकर ही अपनी भूख मिटानी पड़ी, तब उस बूढ़ी गरीब को यह देखकर बड़ी खुसी हुई, कि मंदर में उस दिन बहुत ज्यादा भिड़ थी, उस दिन नवरातरी का चौथा दिन था, उन्होंने सोचा साइद कोई तेहवार होगा, क्योंकि वो मंदर दुरगा माता का बहुत ही प्राचिन मंदर था, बू कि उस मंदर के पुजारी को आगे आख सुने लिए, तब ही वो गरीब बुढ़ी मा, आखों में आसू लिये, मा दुरगा को याद करने लगी, और उनसे कहने लगी, हे मया, कि मुझे कोई भीख नहीं दे रहा, मुझे तो केवल दुख इस बात का है, कि भरे हुए घर को हर कोई इंसान और भी ज़्यादा क्यों भरता है, लेकिन क्या किसी को भी, हम जैसे भूखे और गरीबों के, खाली हाथ बिल्कुल भी नजर नहीं आते हैं, ऐसा क्यों होता है मया, और अगर ऐसा ही चलता रहा, तो हम जैसे गरीब लोगों का क्या होगा, दुरगा मया से मन मे इतना कहने के बाद, उस बुढ़ी मा ने सोचा कि सायद आज भी मुझे भूखा ही सोना पड़ेगा, इतने में ही ना जाने कहां से, एक सुन्दर सी कन्या उस दुरगा मा के मंदर की सिड़ियां चुढने लगी, और तो जैसे मौसम ही बदल गया हो, जैसे ही वो सुन्दर क कन्या उस पंडित के पास पहुची, तो उस समय वहां उस गाव का एक बहुत धनवान व्यक्ति खड़ा हुआ था, तो जैसे ही उस धनवान व्यक्ति ने अपनी पैसो और लड़ू बरफी से भरी हुई थाली, पूजा के लिए पंडित को पकड़ाने लगें, तो वैसे ही उस कन्या ने उन्हें रोकते हुए कहा, हे धनवान व्यक्ति, तुम्हें ये पैसे और लड़ू बरफी से भरी हुई थाली, इस मंदिर के बाहर बैठी, उस बुढ़ी मा को क्यों नहीं देते, वह बैचारी कल से भूखी है, और उनकी सहायता करना तुम्हारा कत्तब्य है, जबकि दुर्गा माने तुम्हें तुम्हारी मेहनत का खूब धन दिया हुआ है, लेकिन उस धनवान व्यक्ति ने अपना घमन दिखाते हुए उस छोटी कन्या से कहा, तुम कौन हो, मेरे दुर्गा मा की पूजा के बीच में आने वाली, और मैं ये सारा धन इस बुढ़ी गरीब को ही देनी होगी, लेकिन उस धनवान व्यक्ति ने उस सुन्दर कन्या की बात न मान कर, वो पैसो की थाली उस पंडित को जैसे ही पकड़ाने लगा, वैसे है उस कन्या ने जोर से धरती पर अपना पैर मारा, तो जैसे पूरी धरती ही हिलने लगी, और अचानक वो धनवान व्यक्ति सेडियों से लुढकता हुआ, उसे बुढी मा के पैरों में आकर गिरा, जिसे वो धनवान व्यक्ति पैसो की थाली देने से मना कर रहा था, तभी वो धनवान आदमी खड़ा होकर ये सोचने लगा, कि ये कैसा चमतकार था, मैं उपर से नीची कैसे गिरा और जब उसने उपर की तरफ देखा, तो मंदिर के पास भी कोई नहीं था, और वो कन्या भी वहाँ नहीं थी, तो उसने उस मंदिर के पंडित से पुछा, पंडि जी अभी अभी यहाँ एक सुन्दर सी कन्या खड़ी थी, वो मुझे मंदिर में प्रसादना चढ़ा कर उस गरीब बुढ़ी को देने के लिए कह रही थी, तो उस पंडित ने बहुत ही अचंभित होते हुए उस धनवान आदमी से कहा, कि नहीं नहीं, यहाँ तो कोई भी कन्या नहीं आई, और तो और मैंने तो आपको भी यहाँ अभी अभी देखा है, इतना सुनते ही, उस धनवा उसका कहा भी मैंने क्यों नहीं माना, तब ही वो धनवान व्यक्ती, दुरगा मा की मुर्ती के आगे रोता हुआ, हाथ जुड़कर यह कह रहा था, मुझे माफ कर दो मैया, मैं आपका इसारा समझ नहीं पाया, लेकिन अब मैं आपके दर्शन से धन्य हो गया, यह सब धन द पैसे और कुछ खाने के लिए देता है, तो बोड़ी गरीब उसे खूब आसिरवाद देती है, और कहती है, तुम हमेसा धनवान रहो, और मातारानी तुम्हारी और तुम्हारे परिवार की हमेसा रक्षा करे, ऐसे आसिरवाद से उस धनवान आदमी को बहुत खुसी मिली, और तभी से उस धनवान आदमी को कोई भी गरीब मिलता था, तो उसकी मदद जरूर करता था, इस कथा के माध्यम से मातारानी का यही संदेश होता है, किसी गरीब भूखे की सहता अवश्य करनी चाहिए, अन्नदान महादान, अन्नदान करने से विक्ति को इह लोग और पर प्रकार की मनुकामनाएं पूरी होती है, इसे आधे पर त्याग नहीं करना चाहिए, इससे माता का अपमान होता है, साथ ही आपको अंतमे आर्ती भी सुनाई जाएगी, दुर्गा सप्तसती का चोथा अध्याए, इंद्र आधी देवताओं द्वारा देवी की इस्तुति, महर्शी मेधा बोले, देवी ने जब पराकर्मी दुरातमा महिसासुर को मार गिराया और असुरों की सेना को मार दिया तब, इंद्र आधी समस्त देवता अपने सिर तथा सरीर को जुका कर, भगवती की इस्तुति करने लगे, जिस देवी ने अपनी सक्ति से यह जगत ब् किया है, और जो संपूर्ण देवताओं तथा महर्शियों की पूजनिय है, उस अंभिका को हम भक्ति पुर्वक नमस्कार करते हैं, वह हम सब का कल्याण करें, जिस अतुल्य भाव और वर्ल का वर्णन भगवान विश्मू शंकर ब्रह्मा जी भी नहीं कर सकें, वही चंड पुल में उत्पन होने वालों के लिए तुम लज्जा रूप होकर उसके घर में निवास करती हो, हम दुर्गा भगवती को नमस्कार करते हैं, हे देवी, इस विश्व का पालन करो, हे देवी, हम तुम्हारे अच्चिन्त रूप का किस प्रकारवर्णन करें, आसरू का ना जगत की उत्पत्ति का कारड हो, हे देवी, भगवान, विश्णू, शंकर, आदि किसी भी देवता ने, तुम्हारा पार नहीं पाया, तुम सबकी आसरे हो, यह संपून जगत तुम्हारी ही अनसरूप है, क्योंकि तुम सबकी आदि भूद प्रकरती हो, हे देवी, तुम् आपको स्वधा कहते हैं, हे देवी, वह विद्या जो मुक्ष देने वाली है, जो अच्चिंत्य, महा ग्यान शरूपा हैं, तत्वों के सार को वश्मी करने वाले, संपून दोस को दूर करने वाले, मुक्ष की इच्छा वाले मुनी जन, जिसका अभ्यास करते हैं, वह तुम ह तुम वाडी रूप हो, और दोस रहित, रिग तथा जजूर वेद की, एवं उदगिद और सुन्दर पाठों के पाठ करने वाले साम वेद की, आसरे रूप हो, तुम भगवती हो, इस विश्व की उत्पत्नी एवं पालन के लिए तुम वारता के रूप में प्रकट होई ह और तुम संपून संसार की पीडा हरने वाली हो, हे देवी, जिससे सारे सासरों को जाना जाता है, वह मेधा सक्ति तुम ही हो, और दुरगम भवसागर्शे पार लगाने वाली नौका भी तुम ही हो, लक्षमी रूप से विश्णु भगवान के हिर्दे में निवास करने व कांती से, कामनिय तुम्हारे मुख को देख कर भी महिसासर क्रोध में भर गया, वह बड़े आश्चर की बात है, और हे देवी, तुम्हारा यही मुख जब क्रोध से भर गया हो, उदैकाल की चंद्रमा की भाती लाल हो गया, और तन्योही भवों के करण बिकराल रूप हो उसे देख कर भी महिसासर के सिघ्र प्राण नहीं निकल गए, यह बड़े आश्चर की बात है, आपके कुपित मुख के दर्शन करके भला कौन जीवित रह सकता है, हे देवी, तुम हमारे कल्याड के लिए प्रसन हो, आपके प्रसन होने से इस जगत का अभ्यूदय होता है और जब आप कुरुद हो जाती हों तो कितने ही कुलों का सरवनास हो जाता है, यह हमने अभी अभी जाना है कि जब तुमने महिसासर की बहुत बड़ी शेना को देखते देखते मार दिया, हे देवी, सदा प्रताप देने वाले तुम, जिस पर प्रसन हो जाती हो, वही की वृध्धी होती है उसका धर्म कभी सिथिल नहीं होता और उसके यहां अधिक पुत्र पुत्रियां और नौकर होते हैं ये देवी तुम्हारी कृपा से ही धर्मात्मा पुरुष प्रती दिन स्रध्धा पुरवक यग्य करते हैं और धर्मानुकुल आचल करते हैं और उनक इस्थिर्चित वालों के द्वारा चिंतम करने पर उन्हें और अत्यंत मंगल देती हो हे दारिद्र दुख नाशनी देवी तुम्हारे शिवा दुसरा कौन है तुम्हार आचित सदा दुसरों के उपकार में लगा रहता है हे देवी तुम सत्रों को इसलिए मारती हो कि उनके मरने से दूसरों को सुख मिलता है बहच्चाहे नरक में जाने के लिए चीर काल तक पाप करते रहे हो किन्तु तुम्हारे साथ युध करके सीधे श्वर्ग को जाए इसलिए तुम उनका वध करती हो हे देवी क्या तुम दृष्टी पात मातर से समस्तर असुरों को भश्व नहीं कर सकती आवस्य ही कर सकती हो किन्तु तुम्हारा सत्रों को सस्त्रों के द्वारा मारना इसलिए है कि सस्त्रों के द्वारा मर करवे स्वर्ग को जाए इसी तरह से हे देवी उन सत्रूओं के प्रती भी तुम्हारा विचार उत्तम है। हे देवी तुम्हारे उग्ड़ खड़क की चमक से और त्रिशूल की नोक की कांती की किर्णों से असुरूं की आखे फूट नहीं गई। उसका कारण यह था कि वे किर्णों से सोभायमान तुम्हारे चंत्रमा के समान आनंद प्रदान करने वाले सुन्दर मुख को देख रहे थे। तुम्हारे वल की किसके साथ वराबरी की जा सकती है। तथा सत्रूं को भय देने वाला इतना सुन्दर रूप भी। और किसका है। तुम को हमारा नमस्कार है। तुम सूल तथा खडग से हमारी रक्षा करो। तथा घंटे की ध्वनी और धनुस की टंकार से भी हमारी रक्षा करो। हे चंडिके आप अपने तुरिशूल को घुमाक पुर्व पश्चिम उत्तर तथा दक्षड देशा में हमारी रक्षा करो। तीनों लोकों में जो तुम्हारे शौमे रूप हैं तथा घोर रूप हैं उनसे हमारी रक्षा करो। तथा इस पृत्वी की रक्षा करो। हे अंबिके आपके कर पलवों में जो खडग, शूल और गदा, आदी, सस्त्र, सुभा पा रहे हैं उनसे हमारी रक्षा करो। महर्शी बोलें इस प्रकार जब सब देवताओं ने जगत माता भगवती की इस्तुती की और नन्दवन की पुस्पो तथा गंध अनुलेपो द्वारा उनका पूजन किया और फिर सबने मिलकर जब सुगंधित वद्व धुपो द्वारा उनको सुगंधित निविधन की तब देवी ने प्रशन होकर कहा हे देवताओं तुम सब मुझसे मनो वांचित वर मागो देवता बोले हे भगवती तुमने हमारा सब कुछ कार कर दिया अब हमारे लिए कुछ भी मांगना बाकी नहीं रहा क्योंकि तुमने हमारे सत्रु महिसासुर को मार डाला है हे महस्वरी तुम इस पर भी यदि हमें कोई वर्दान देना चाहती हो तो बस इतना वर्दान दो कि जब-जब हम आप का स्मरड करे तब-तब आप हमारे विपत्तियों को हरड करने के लिए हमें दर्शन दिया करो हे अम्बिके जो कोई भी तुम्हारे इस्तुति करे तुम उनको वित्त, समरिध्धी और बैभाव देने के साथ ही उसके धन और इस्त्री आदी समपत्ति बढ़ावे और सदा हम पर प्रशन रहे महर से बोले है राजन देवताओं ने जब जगत के लिए तथा अपने लिए इस प्रकार प्रशन किया तो बस तथा अस्तु कहकर देवी अंतर ध्यान हो गई हे भूप जिस प्रकार तीनों लोकों का हिद चाहने वाली यह भगवती देवताओं के सरीशे उत्पन होई थी वह सारा व्यतांत मैंने तुमसे कह दिया ना दुरगे मा तेरी आरती गाओं अम्बे माहरानी तेरी आरती गाओं आरती गाओं मैया तुमको मनाओं अम्बे माहरानी तेरी आरती गाओं अम्बे माहरानी तेरी आरती गाओं पहली प्रकटी देवी सेला पूतरी दूसरी व्रमह चाडी जगनिर पातरी देख रूप बली हारी मैं जाओं नो दुरिके मातेरी आरती गाओं तीसरी चंद्र घंटा सांती दायक तीसरी चंद्र घंटा सांती दायक चोथी कुसमांडा जग की नायक मा के चरडों में सीसन वाओं नो दुरिके मातेरी आरती गाओं नो दुरिके मातेरी आरती गाओं पांच मिश्कंद मा भाग्य की दाती छठी का त्याने तुष्टी दाती जोते जलाओं मैया सुमेरने गाओं नो दुरिके मातेरी आरती गाओं नो दुरिके मातेरी आरती गाओं सात्वी काल राती शुभ फल दायक आठ्वी माहा गौरी सक्ते दायक माहा सत्ती की महीमा मैं गाओं नो दुरिके मातेरी आरती गाओं नो दुरिके मातेरी आरती गाओं नो दुर्गे मातेरी आरती गाओं नौ दुर्गा पूजन से पूर्ण नवरात्री, दुर्गा पूजन का आनंद पाउं। नौ दुर्गा मा तेरी आरती गाउं, अम्बे माहराने तेरी आरती गाउं। नौ दुर्गा मा तेरी आरती गाउं। आरती गाउं मैया तुम को मनाउं। अम्बे माहराने तेरी आरती गाउं। बोले अम्बे मात कीजए हरहर महादेव।